हिंदुस्तान की ये तस्वीर देखकर भला गर्व क्यों ना हो। बदलते वक्त के साथ भारत के गांवों ने भी आधुनिकता को जिस तरह गले लगाया, उसे देखकर गर्व होता है। ये वही गांव हैं जो कभी अंधेरों में डूबे रहते थे, जहां रोशनी के अभाव में बचपन बिना पढ़े गुजर जाता था, जहां चूल्हों से उठते धुओं से आंखें दुखती थीं। लेकिन आज हमारे गांव आधुनिक हैं। यहां घरों में रोशनी है, खेतों में हरियाली है, संपन्न परिवार हैं और घरों में खुशहाली है। गांव में संपन्नता के साथ ये भी आवश्यक है जो कि मल, कूड़ा, गंदगी इत्यादि उत्पन्न हो रहा है, उसका हम अच्छे तरीके से निष्पादन करें। हमारे देश में लगभग दो सौ पचास लाख पशुधन है, जिससे तकरीबन बारह सौ लाख टन अपशिष्ट पदार्थ यानी गोबर और मूत्र अर्जित होता है। आमतौर पर गांवों में गोबर का इस्तेमाल ईंधन के तौर पर होता है, लेकिन हमारे किसान भाई इसका पूर्ण उपयोग अभी भी नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से पशु अपशिष्ट का एक बड़ा हिस्सा व्यर्थ हो जाता है। खुले पड़े गोबर से वायु प्रदूषण के साथ साथ गंदगी बढ़ती है। इस गंदगी में जहरीले मच्छर, कीट, पतंगे और ऐसे जीवाणु पैदा होते हैं जो इंसानों व मवेशियों के लिए काफी नुकसानदायक साबित होते हैं। अगर इस गोबर को बायोगैस संयंत्र द्वारा इस्तेमाल में लाया जाए तो इससे न सिर्फ गोबर का कुशलतापूर्ण प्रबंधन होगा, बल्कि ये ग्रामीण भारत के लिए ऊर्जा का एक बेहतरीन स्रोत भी बन पाएगा, यानी आम के आम और गुठलियों के दाम। दरअसल बायोगैस प्लांट के जरिए गोबर से घरेलू गैस बनाने की पद्धति पिछले कई दशकों से हमारे गांवों में अपनाई जा रही है। ये गैस गंध रहित और धुआं रहित होती है। ये पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित करने में भी उपयोगी है। बायोगैस ऊर्जा का एक ऐसा विकल्प है जिसका इस्तेमाल खाना बनाने, बल्ब जलाने से लेकर कई अन्य कामों में भी किया जा सकता है। आइए आपको समझाते हैं कि गांवों में व्यर्थ माने जाने वाले गोबर का इस्तेमाल ऊर्जा के एक बेहतरीन विकल्प के तौर पर आखिर कैसे किया जा सकता है। बायोगैस प्लांट मुख्य तौर पर चार भागों में बटा होता है। बायोगैस प्लांट की रचना।
पहला भाग, स्लरी मिक्सिंग टैंक। गोबर में पर्याप्त मात्रा में पानी डालकर इसे पाइप के माध्यम से टैंक में डाला जाता है ताकि इससे गोबर का एक गाढ़ा घोल तैयार किया जा सके। दूसरा भाग, डाइजेस्टर टैंक। ये टैंक जमीन के अंदर मुख्य तौर पर ईंट और सीमेंट से बना होता है। इस टैंक में मूलतः दो प्रकार की रासायनिक प्रक्रिया होती है। पहली प्रक्रिया में अम्ल यानी कि एसिड बनता है और दूसरी प्रक्रिया में मीथेन अथवा बायोगैस बनती है। बायोगैस एक ज्वलनशील पदार्थ है जो जलने के पश्चात ऊर्जा पैदा करती है। क्योंकि ये बायोलॉजिकल प्रक्रिया से उत्पन्न होती है, इसलिए इसे बायोगैस कहा जाता है। तीसरा भाग, गैस होल्डर। डाइजेस्टर से निर्मित गैस निकलकर यहीं जमा होती है। इसके ऊपर से पाइपलाइन के माध्यम से गैस चूल्हे के बर्नर तक ले जाई जाती है। और चौथा भाग, आउटर टैंक और स्लरी पिट। गोबर के घोल से गैस निकलने के बाद खुद ब खुद स्लरी बाहर आकर स्लरी पिट में जमा हो जाती है। स्लरी के तौर पर बाहर निकला ये गैस रहित गोबर कृषि के लिए बेहद उपयोगी होता है। इस स्लरी को सुखाकर खेतों में जैविक खाद के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है या फिर इस स्लरी से केचुआ खाद का भी उत्पादन किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं कि विभिन्न स्रोतों से कितनी बायोगैस बन सकती है। गोबर मीथेन गैस का बड़ा स्रोत है। तीन सौ पचास किलोग्राम गोबर से हमें साठ किलो मीथेन गैस मिल सकती है। वहीं मुर्गी पालन से अर्जित होने वाली चार सौ चालीस किलो बीट से पैंसठ किलो तक मीथेन गैस का निर्माण हो सकता है। इसके अलावा फसल अवशेष जैसे सूखे पत्ते भी मीथेन बनाने में कारगर हैं। चार सौ पचास किलोग्राम सूखे पत्तों से चवालीस किलो मीथेन बनाई जा सकती है। वहीं नौ सौ तीस किलोग्राम लकड़ी का बुरादा छियालीस किलोग्राम मीथेन का उत्पादन कर सकता है। गोबर और जैविक व्यर्थ से बनाई जाने वाली नेचुरल गैस की उपयोगिता को देखते हुए केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों के साथ मिलकर बायोगैस प्लांट को बढ़ावा देने के लिए योजना तैयार की है और बायोगैस प्लांट लगाने वाले किसान भाइयों को अनुदान देने की व्यवस्था की है। हर राज्य में बायोगैस प्लांट पर मिलने वाली सब्सिडी की दरें अलग हैं। बायोगैस प्लांट के लिए डेयरी किसान और गौशाला संचालक गोबर गैस के साथ साथ जैविक खाद का भी उत्पादन कर सकते हैं। राज्य सरकारों की तरफ से इस काम के लिए चालीस से साठ फीसदी तक सब्सिडी देने का प्रावधान है। सरकारी सब्सिडी की मदद से कम खर्च पर किसान अपने घर में ही बायोगैस प्लांट लगा सकते हैं। मुर्गियों की बीट और फसलों के कचरे को भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसलिए पशु रखने वाले किसानों के साथ साथ पोल्ट्री फार्मिंग करने वाले किसान भी बायोगैस प्लांट लगाने के लिए सरकारी मदद का लाभ ले सकते हैं। चलिए अब आपको बायोगैस प्लांट से होने वाले कुछ अन्य फायदों के बारे में भी बताते हैं। बायोगैस प्लांट के लाभ।
ये गैस पर्यावरण के लिए अनुकूल है और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए बेहद उपयोगी है। ये तकनीकी पर्यावरण को भी स्वच्छ रखने में मदद करती है। ग्रामीण अंचलों में बायोगैस के इस्तेमाल से पेड़ों की कटाई पर भी रोक लगेगी। बायोगैस के उत्पादन के लिए पशुओं के गोबर और बचे हुए फसल अवशेष को भी बायोगैस संयंत्र में इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी आपूर्ति किसानों के अपने घर से ही हो जाती है। लकड़ी और गोबर वाले चूल्हों से निकलने वाले धुएं की वजह से होने वाले श्वास संबंधी रोगों से गृहिणियों को मुक्ति मिलेगी। बायोगैस प्लांट से हमें उच्च गुणवत्ता का खाद भी मिलता है, जो फसलों के लिए काफी फायदेमंद होता है। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि बायोगैस प्लांट हमारे ग्रामीण परिप्रेक्ष्य में कितना जरूरी है, खासतौर पर उन किसान भाइयों के लिए जो दूधारू मवेशी पालते हैं। ऐसे किसान दूध के साथ साथ गोबर से गैस का उत्पादन और जैविक खाद के जरिए अपनी आय को कई गुना बढ़ा सकते हैं। जिस तेजी से हमारे गांव आधुनिक हो रहे हैं, पूरे भारत की तस्वीर बदल रही है, तो क्यों ना वक्त के साथ कदम ताल करें। हम भी आधुनिकता के इस युग को एक नई रफ्तार दें और एक स्मार्ट किसान बनें।